पासाः बाजपाा का मोणी का गुणा ये हैं कि जिस पिछाटी वाजी समाज को अकर रोग हसते हैं अंपढ करते हैं हमलों को बेज़त करते हैं उस समाजने जाथियों से उपर उटकर कुजनात के गुराजा बनाया। लेकिन मोदी जी ने पिछले 12-15 साल में बिहार के विकास के लिए हम ने खुली चुनोती दे रखी हैं दो साल से एक दिन एक दिन अगर मोदी जी ने बिहार के विकास के लिए बैठक किया हो कांग का छोड़िये अगर आप लोकार हैं आपको भी बता रहा हैं अगर 12-15 साल में मोदी जी ने अगर आपने कोई ख़वर चापी हो कि मोदी जी ने बिहार के विए ने चुण करने के लिए या बिहार के पलायन रोगने प्लीप दोड़ धी में आप हमको ख़वर दिखा दिए और ये सारे प्रयास के बाद हम जब चुराज का अभियान वापस लेकर इंडिये का समर्षब कर देंगे आप दिखाईए लेकिन जिस समाज में जाती धरम सब भूल कर मोधी को जिताया उस मोधी ने बिहार की चिंता नहीं की जैसे ये पूरा समझ लेखे बिहार के बादी के दोसी हैं वह लानू और मिटीज है लेकिन इसके असली गुनाकार कॉंग्रेस भाजबाई है तो कम का राओं नहीं कि लाजू और मिखी ने विए सब्ता चलाया है विए लाजु जी को पन्चानवे में और निटीज जी को 2005 में एक एक ठीका लेकिन लालु की जंदल राच 15 साल इसके चला पाए कि चर्ण सांशदों के लानच में कॉंग्रेस के लोगों ने बिहार और बिहार के बच्चों का वही से लालु के हाथ में धिर्वी रख दिया और जो गलती कॉंग्रेस में की वही गलती हां भाजपा कर रही है यह जो पू दक बनाया यहां सर्क्कार नहीं बनाया यहां नितीज को बेठा दिया है पार्क्यांक को भाराफ मन्ता रहे तो राजपा मेंटी की है जो कॉंग्रेस में किया और यह से कॉंग्रेस सीरे से भिहार में खतिम हो गई लालू और मितीश के बाइब भाजपा यहां सीरे से हो गई है कुछ नहीं बचा है कि यहां अध्यक्स बने हैं हम आपको आपके मंद से बता रहे हैं शुरू लिए शुरू इसके बार में यह ध्यक्स बने हैं यहार के किसी गाव में चल के घरा हो जाए उसमें से 10 परसंट आत्मी भी नहीं को सकता ही आत्मी कौन यह बाजपा के मेत्रितों का अधिये इस्थिति जो बाजपा के अभी अध्यक्स है उसको विहार में 10 परसंट आदमी पहचांता नहीं है कि आदमी है को अब आपका उनके जरी विहार सुनारना चाहिए यही काम कॉंग्रेस में किया था उनना अपने मेत्रितों को खतम करके अध्यक्ता घंदे लालू के अपनी तो उसके बाजपा में विच्व कामिल आदमी है उसको सब को अधाके और ऐसे लोगों को दिया है जो निपीज का फोला भूलाट हो तो यही बाद जाना है निकि आपके लोगों को लाएंगे पीशा है रहे हो यह पाइवान है और अगर कभी आपके और टुसरी सब्सक्राइब जाते हैं तो आपके जन्तुराज की क्या गारंटी और अगर गारंटी नहीं है तो भीहार की जन्ता ये चल्ट के लिए और क्यों ठीक बलूर तीन सवाल आपके दवाब दे रहा हूं। बाला इड़क आप कि आप कर रहे हैं कि काविल आपके को लाएंगे मतंद दूसरा ना काविल है। ये बात नहीं। लकीर बड़ी कर्मे के लिए उस दूसरे को काटना जरूरी देव से लंबी लकीर ठीची जा सकती है। तो जीज़को जन्थशूराज का मत्रित देव रहें। इसका पहला परमाना ये है कि उस आजमी को आप जो जन्थशूराज का अधर्स बनेगा यहां पर सीर बड़े पार्टिओं के चार बड़े पार्टिओं का धर्टिवर्य अस्वाहाय जी हैं। आज़ेनिक अध्यक्स जट्ता नंदी हैं और कॉंग्रेस के अध्यक्स अध्यक्स अखिलेश ज़िए ज़न सुराज का जो अध्यक्स बनेगा उसको खड़ाक कर दीजिए और पांचों के सामने उसकी काबियत उसका डिगरी समाज में नजरिया और किसी वीशेपर आप उससे पहस करा लिए खुद तैकर लिए कि उसमें काबिल कौन है काबियत का पैमाना समाज है दूसरी बात आप में कहीं कि इसकी क्या गारेंटी है कि जल्ब सुराज का आदमी अधर काभी आदमी भी गलत बन जाए इसलिए देश में पहली बात कि यह गोशना हमको दो को करनी है कि अपने सवाल उठाया है कि देश में पहली बात किसी राजमितिक बल में अपने संभीधान में यह लिखा है राइट टू रिकॉल कि अगर जो गट्टी जंद सुराज के टिकट पर चुनाव लड़ेगा उसको यह एपिडेमिट साइन करके देना पड़ेगा लीगली इस बात को हम लोग जंद सुराज अपने संभीधान में लिखा है तीसरा और अंतिर सवाल कि जंद सुराज पर भरोसा क्यों करें ठीब बात है अच्छा सवाल है जंद सुराज पर सब भरोसा इसलिए करें कि पहले से लोग यहां पर हैं वो एक्सपायर मेडिसिन है आपने उसको जात लिया परत लिया जाते हैं कि यह दवा काम नहीं करती ह अगर आपके घर में कोई बीमार पर गया बद्वान ना करें और उसको को यह सी बीमारी होके कि सुधरी नहीं गई है डॉक्टर ने दवा दिया हर तरह का दवा दे दिया तो सुधर नहीं रहा है आप ने कहा दख साब इससे क्या होगा अब तो नहीं दवा आई है तो उसका पूरा प्रमाण तो नहीं है लेकिन 20-40 परसेंट संभावना है कि हो सकती है लेकिन कुछ खत्रा भी हो सकता है प्रमाण आप आदेश हो अगर आप शहमत हो तो अने पर ट्राइब करके देखते हैं आप आप क्या कहिए अपने परिगर को बचाने के लिए च्वा कि जो तीन दवा जिसको आपने ट्राइब करिया जिसका फायदा नहीं हुआ उसी पर रखिये गाई या तो या चिना वह जो तीन दिन गलों शहान लोड़ रहे वो एक्सपायर पेडिसीन यह उसको तीस परच देख लिया परख लिया हिनक न्या प्रयास है इससे शुल स्क्ता लेकिन साइद हो भी सकता है तो उपर वाले की दुआ रही तो निश्चित तो पर विहार की जन्ता वो रिस्क लेगी और एक अंतिम बाद कि हमारा आत्मा पाणना है कि सब के जीवन में कभी न कभी सबेडा आना है विहार के 13 करोड जन्ता के भविष्य में कि कभी न कभी तो सुरा भगवान में विल्था होगा हम लोगको निनित माट गण हम तो पहले वीए हमको समझ्थी हमने प्रयाश क्यों नहीं कि है प्रयास हम तब शुरू किया है जब उपरवाई की मर्जी हुई है हम एक परसेंट है उपरवाला 90% है मेरा ये विश्वास है कि 13 क्रोड दिहार के लोगों का जीवन भी कभी सुधरना भरवान में तहि किया होगा और साय जन्द सुराज वो निमित है वो रास्ता है जिसके ज आपने कहा माई समी कर दो है कि अब ही हमारी बात पर मत्ति है जाता है कि अपने कहा माई समी कर दो अब ही करो अन्य शुचलिआ और अदा का प्रमाई सबसें और ये चुनाओ हुआ है कि सबुद का और ड़कालाक करने वाले हे। प्रपाइब भाइब लोग जानकदारी रखते हैं विमा भारती जी के अपने जाती के 25-30,000 लोग उस घ्रान सबाव में रखते हैं 15,000 में वाई समाज के लोग यादो समाज के लोग रखते हैं और 45,000 वहां मुसल्मान रखते हैं तीनों मिलाईएगा तो एक लाथ हुआ और माई समिकर्म के जमिंदारी का गावा करने वाले लोग ठेकेदारी करने वाले लोग के कैंडिनेट को 30,000 भोट आया है दूसरा देखिए एंडिये का अति पिछड़ा तो में 20 वी के साथ है तो भया रुपावली में एक लाग दस अजार अति पिछड़ा है उनको कितना भोट आया पचास अजार और जीता कौन उस वे और आदमी जीता है अगर यहां सोना और पीतल रख